मश्कार वेलकम ओल फ्यू आज की वीडियो में अकबर सिस्मंदी पत्पुन तथ्या जो पुछे जाते हैं सभी एक्जाम में आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आएगा चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में अपनों के साथ लाइक और शेर भी करते हैं जी जनाम 15 अक्तुबर 1542 इस्वी को अमीदा बानू बेगम के गर्ब से अमरकोट के राणा बीर साल के महल में हुआ था राजब शेख 14 फरबरी 1556 को पंजाब के काला नौर नामक स्थान पर हुआ था अक्वर ने दिनेलाई धर्म की स्थापना 1542 इस्वी में अक्वर के द्वारा की गई थी इस धर्म को सविकार करने वाला प्रथम एवं अंतिम हिंदू बिर्वल था मैं ज़्यदा चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं जी दोस्तो अक्वर के दर्वार का प्रसित संगीतकार तामसें था प्रसित चित्रकार अब्दूर समत था जी दोस्तो अक्वर ने मनसवदारी प्रथा शुरू की थी यह एक सासन परनाली थी जिसके तैद अक्वर अपना सासन चलाता था अकबर नामा गरंत की रचना अब्दूल फचल के द्वारा की गई थी अकबर के द्वारा दास प्रथा का अंत 1562 स्वी में जजिया कर्स मावथ 1564 स्वी में राजधानी आगरा से फते बोशिकरी स्थाना अंतरिक की गई थी 1559 स्वी में यदि दोस्तों जादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं और विंच जोगों नोट कर सकते हैं अकवर के नवरतन थे अब बूल फजल, बीरबल, टोडरमल, राजा मान सिंग, अब्दुलरहिम, खाने खाना, फकीर अज्यूदीन, मुला दो प्याजा, फैजी, तानसेन ये सब अकवर को सासन चलाने में साहितर करते थे अकवर की महत्वपून करितियां, दिल्ली में हमाईू का मकवरा, आगरा का लाल किला, दिवाने खास, बुलंद दरवाजा, इबादत खाना, लाहोर का किला, पंच महल, जोधा बाई का महल ये सब करितियां अकवर ने अपने शाशन के दोरान बनाई थी यदिस में ज्यादा चाहिए तो आप वीडियो को रोग सकते हैं अकवर के काल को हिंदी साहित्य का स्वन काल का जाता है अकवर ने बुलंद दरवाजा का निरमान गुजराद बिज़े के उपलक्से में करवाया था गुलंद दर्वाजा भारत वर्स में प्रियटक्स्थल के रूप में मशूर है अकवर नगाड़ा नामक बादे यंद्र बजाता था अकवर संगीत प्रिया था अकवर की मृत्यू 1605 सुन्य हुई थी यदि दोस्तों वीडियो उपसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनों के साथ लाइक और शेयर भी करें